नमस्कार, Uddeshya academy के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लोग त्रिकोणमितीय सूत्र के अंतर्गत 0 से 360 डिग्री के कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान ज्ञात करना सीखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, कोण 90 माइनस थीटा, या इसको 90 को पाई बाय 2 भी बोलते हैं, पाई बाय 2 माइनस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करते हैं। त्रिकोणमितीय अनुपात, ठीक ना, इनके क्या मान होंगे वो ज्ञात करते हैं। ठीक, तो इनको पहले लिख लेते हैं। देखिए, त्रिकोणमितीय अनुपात 6 त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं। तो देखते हैं इनमें साइन 90 माइनस थीटा बराबर क्या होगा, इसी प्रकार cos 90 माइनस थीटा, फिर tan 90 माइनस थीटा, ठीक ना, और इसका यहाँ पर लिख लेते हैं cos 90 माइनस थीटा बराबर cos हो गया, ये sin 90 माइनस थीटा बराबर, और यहाँ cot 90 minus theta. तो इसका क्या मान होगा, देखिए इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है, इसको कुछ समझने की ज़रूरत है। तो इसको देखते हैं पहले। तो ये रहा एक कार्तीय तल बना लेते हैं। देखिए ये है कार्तीय तल, ठीक ना, मतलब इस कार्तीय तल को कार्तीय तल बोलते हैं, ठीक ना। इसमें इसको प्रथम चतुर्थांश बोलते हैं, प्रथम चतुर्थांश, ये द्वितीय, ये तृतीय और ये चतुर्थ चतुर्थांश कहलाता है, ठीक ना। इंग्लिश में क्वाड्रेंट बोलते हैं, first quadrant, second quadrant, third and fourth quadrant, ठीक ना। इस चारों चतुर्थांशों में देखेंगे साइन कॉस टेन किस किस चतुर्थांश में प्लस में होते हैं और कौन माइनस में होते हैं। तो देखिए इसमें एक फॉर्मूला होता है, देखिए ऑल साइन टेन कॉस, ठीक ना। इसका मतलब ऑल का मतलब इसमें सभी त्रिकोणमितीय अनुपात प्लस में होते हैं, ठीक ना। जैसे देखिए यहां लिख देता हूं साइन थीटा लिया, थीटा लिख लेते हैं, कॉस, टेन, कॉसेक, सेक और कॉट, ये सभी इसमें प्लस होते हैं, ठीक ना। बस आप इसको अच्छे समझिए, ये सब आपको समझ में आ जाएगा। इसमें केवल साइन प्लस में होता है, तो साइन का उल्टा भी कॉसेक होता है, तो वो भी प्लस में होता है। तो इसमें लिखेंगे साइन थीटा, साइन थीटा और कॉसेक थीटा, ठीक ना, ये दोनों प्लस में होते हैं। और टेन का मतलब टेन और कॉट इस चतुर्थांश में प्लस में होते हैं, टेन और कॉट। और इसमें कॉस है तो कॉस और सेक ये प्लस में होते हैं, ठीक ना। और जैसे इसमें साइन कॉसेक प्लस में है तो बाकी जो बचे कॉस, टेन, सेक और कॉट इसमें माइनस में होते हैं, ठीक ना। इसमें इनको छोड़कर बाकी जो चार त्रिकोणमितीय अनुपात हैं वो माइनस में होते हैं। इसी प्रकार इसमें ये दोनों प्लस में होते हैं, बाकी सब ऋणात्मक में होते हैं, ठीक ना। बस इतना आपको समझ में आ गया। अब आगे देखते हैं। देखिए ये होता है 0 0 डिग्री, ठीक ना, ये होता है 90 डिग्री, ठीक ना, इसको पाई बाई 2 रेडियन में बोलते हैं, ठीक ना। इसको 180 डिग्री, ठीक ना, इसको पाई बोलते हैं, ठीक ना। ये हो गया 270 डिग्री, ठीक ना, 3 पाई बाई 2, ठीक ना। और ये फिर वापस आ गया तो 360 डिग्री हो गया, ठीक ना, इसी को 2 पाई बोलते हैं, ठीक। अब आप देखते हैं इसमें, देखिए इसको ठीक से देखिए। अगर मैं इसकी बात कर रहा हूँ साइन 90 माइनस थीटा, ठीक ना, तो 90 मतलब इस 90 डिग्री में से मैं कुछ थीटा कम कर रहा हूँ, ठीक ना, तो कुछ कम कर रहा हूँ तो इसका मतलब 0 से 90 डिग्री के बीच वाले इस चतुर्थांश में ही वो कोण आएगा। 90, अगर ये 90 बोले तो ये 90 हो गया, इसका मतलब समकोण हो गया। अगर 90 से कम है तो इसी चतुर्थांश में ही आएगा वो कोण, या अब इसमें अगर 90 प्लस कर दें तो इसमें आ जाएगा, ठीक ना। तो हम देख रहे हैं इसमें 90 माइनस थीटा, 90 माइनस थीटा, सब 90 माइनस थीटा है, इसका मतलब ये सभी कुछ इसी में आएगा, ठीक ना, पहले चतुर्थांश में ही आएगा। अब देखिए इसमें क्या खासियत है, इसका जरूरत नहीं, इसको हटा देते हैं, ठीक ना। अब यहां से लिखते हैं। अब देखिए इसमें याद रखिएगा, साइन से माइनस थीटा करें या साइन से प्लस थीटा करें तो इसमें क्या हो जाता है, साइन कॉस में बदल जाता है, कॉस में बदल जाएगा, और कॉस साइन में बदल जाएगा, टेन कॉट में बदल जाएगा, ठीक ना। इसी प्रकार कॉस साइन में बदल जाएगा, और साइन कॉस में बदल गया और टेन कॉट में, ठीक ना। टेन कॉट में बदलेगा, कॉट टेन में बदलेगा, कॉस साइन में तो साइन कॉस में, ठीक ना, वही चीज़ ऊपर भी लिख दिए हैं। और इसी प्रकार सेक थीटा कॉसेक थीटा में बदल जाएगा या कॉसेक थीटा सेक में बदल जाएगा, ठीक ना। 90 की बात है। इसी प्रकार इस 270 के प्लस थीटा और माइनस थीटा पर भी यही चीज़ हो जाता है, ठीक ना। इसको और अच्छे से लिख देते हैं, साइन थीटा कॉस थीटा में बदल जाएगा, कॉस थीटा साइन थीटा में बदल जाएगा, टेन थीटा कॉट थीटा में बदल जाएगा और कॉसेक सेक में बदल जाएगा, सेक कॉसेक में बदल जाएगा और कॉट टेन में बदल जाएगा, ठीक ना। इसी को ये दोनों डबल तीर लगाया, मतलब ये इसमें या तो ये इसमें, ठीक ना। यहाँ मैंने एक तरफ से अलग से लिख दिया है तो छह के बारे में लिख दिया है, ठीक ना। ये सब हो जाएगा, बस आप इसको अच्छे से समझ लीजिए। अब मैं देखिए इसको देखते हैं आप, जैसे साइन 90 माइनस थीटा है तो आप पहुँचे कहाँ, इसमें देखेंगे तो 90 से कम है तो मतलब प्रथम चतुर्थांश में हुआ, ठीक ना। तो प्रथम चतुर्थांश देखिए बोला कि साइन चीज, देखिए साइन अगर 90 प्लस थीटा हो चाहे माइनस थीटा हो तो पहले तो साइन ये कॉस में बदल जाएगा, ठीक ना। तो यहाँ लिखा कॉस, यहाँ लिखे कॉस, ठीक ना, ये थीटा, ठीक ना, ये साइन कॉस में बदल गया। अब देखिए साइन 90 माइनस थीटा पहले चतुर्थांश में है और पहले चतुर्थांश में साइन प्लस में है, होने के लिए तो सभी प्लस में है, ठीक ना। तो यहाँ पर प्लस का चिन्ह लगेगा, ठीक। अगला देखते हैं, जैसे कॉस है तो कॉस साइन में बदल जाएगा, ठीक ना। और 90 माइनस ये 90 होने के कारण कॉस साइन में बदल गया और ये कॉस पहुंचा किस में, पहले चतुर्थांश में पहुंचा। तो ये चीज ये साइन ये पहले चतुर्थांश पहुंचा और वहां देखते हैं कॉस प्लस में है कि माइनस में है, तो प्लस में है, इसलिए प्लस साइन थीटा आएगा। तो पहले चतुर्थांश में क्या होता है, सभी प्लस में होते हैं, ठीक ना। तो हम सीधे सबको प्लस में लिख देते हैं, जहां माइनस अगले चतुर्थांश में आएगा तो वहां और अच्छे से बताएंगे। देखिए टेन कॉट में बदलेगा तो कॉट थीटा लिख दिए, ठीक ना। कॉस सेक में बदल जाएगा, सेक थीटा हो गया। साइन कॉस में बदल जाएगा, कॉस कॉसेक है यहाँ पर, ठीक ना, वो तो हो गया है, ये सेक है यहाँ पर, साइन का कॉस, अच्छा ये दो दो जगह लिखा गया, साइन कॉस टेन लिखा गया, तो यहाँ पर हम कॉसेक लिख देते हैं, ठीक ना, और यहाँ पर सेक लिख देते हैं, और एक कॉट लिखा हुआ है, ठीक ना। अब इसका देख लेते हैं, इसको थोड़ा इधर लिख लेते हैं, ये 180 यहाँ हो गया, ठीक ना। अब कॉसेक, कॉसेक बोला सेक में बदल जाएगा, तो लिखते हैं सेक थीटा, सेक कॉसेक में बदल जाएगा तो लिखिए कॉसेक थीटा, कॉट टेन में बदल जाएगा तो लिखते हैं टेन थीटा, ठीक ना। तो ये पहला चतुर्थांश के बारे में था, तो इसमें बस इतना याद रखिएगा कौन किस में बदलता है, ठीक ना। चिन्ह देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि पहले चतुर्थांश में सब प्लस में होता है, तो कुछ नहीं देखेंगे चिन्ह को, बस साइन कॉस में, कॉस साइन में, टेन कॉट में, कॉसेक सेक, सेक कॉसेक और कॉट टेन में बदलता है, ठीक ना। अब देखते हैं 90 प्लस थीटा देखते हैं, तो देखिए अगर मैंने 90 प्लस थीटा किया तो मतलब हम 90 से ज़्यादा चले गए, ठीक ना, तो ये दूसरे चतुर्थांश में आ गए, मतलब सेकेंड क्वाड्रेंट में हम आ गए। अब देखिए इसमें ध्यान रखिए साइन और कॉसेक ही केवल धनात्मक पॉजिटिव में होता है। तो देखिए अब देखिए 90 होने के कारण, 90 माइनस या 90 प्लस होने के कारण सबसे पहले साइन कॉस में बदलेगा, तो कॉस थीटा लिख लिए, ठीक ना। अब देखिए ये साइन मतलब हम किस में पहुँचे हैं, द्वितीय चतुर्थांश में, तो साइन द्वितीय चतुर्थांश में प्लस में है इसलिए प्लस में ही रहेगा, कॉस को नहीं देखना है। ये जो शुरू का था वो देखेंगे कि ये द्वितीय चतुर्थांश में प्लस में है कि माइनस में है। अब देखिए कॉस, तो कॉस 90 प्लस होने के कारण पहले तो साइन में बदल जाएगा ये। अब कॉस को देखिए कि द्वितीय चतुर्थांश में प्लस में है कि माइनस में है, तो यहाँ पर माइनस में है क्योंकि केवल साइन और कॉसेक ही प्लस होता है यहाँ पर, तो ये माइनस लग गया, ठीक। इसी प्रकार टेन को देखिए, तो टेन तो पहले कॉट में बदल लीजिए, कॉट थीटा। अब टेन को देखिए कि द्वितीय चतुर्थांश में प्लस में है कि माइनस में है, तो यहाँ पर माइनस में है तो माइनस लगा लेते हैं। देखिए कॉट नहीं देखना है, ये जो शुरू वाला था टेन द्वितीय में, द्वितीय चतुर्थांश में प्लस है कि माइनस में है, कॉस प्लस में है कि माइनस में है, साइन प्लस में है कि माइनस में है, ठीक ना। क्या बदल रहा है उसको नहीं देखना है अपने को, ठीक ना। इसी प्रकार कॉसेक, तो देखिए कॉसेक प्लस में है, सबसे पहले कॉसेक 90 प्लस थीटा होने के कारण सेक में बदल जाएगा ये, ठीक ना, और कॉसेक प्लस में है तो प्लस लगा लिए। सेक, सेक कॉसेक पहले बदल लेते हैं, और ये द्वितीय चतुर्थांश में माइनस होता है इसलिए ये माइनस लग गया। कॉट देखते हैं, कॉट का किस में बदलेगा, टेन में बदलेगा, ठीक ना, और 90 प्लस में होने के कारण कॉट 10 में बदल गया, और कॉट द्वितीय चतुर्थांश में माइनस में है तो माइनस, ठीक ना। मैंने यहाँ माइनस वाला लिखा नहीं है, जो प्लस में है उसी को केवल लिखा है, ठीक ना। ये हो गया 90 प्लस थीटा पर। अब देखते हैं, देखिए एक होगा 180 माइनस थीटा, 180 प्लस थीटा, तो एक बार 180 प्लस थीटा कर लेते हैं और एक बार माइनस कर लेते हैं, ठीक ना। अब केवल मैंने बोला 90 में ही ये बदलता है, ठीक ना, साइन कॉस कॉस साइन में, और 270 पे ही बदलता है। अब हम लोग 180 पे कर रहे हैं तो कोई भी साइन कॉस में और कॉस साइन में नहीं बदलेगा, ठीक ना, जो है वही लिखा जाएगा, बस इसका चिन्ह देखेंगे हम लोग। अभी चूंकि 180 माइनस थीटा पर हैं, मतलब अभी हम लोग इसी दो पर ही हैं, ठीक ना, द्वितीय चतुर्थांश पर ही हैं। तो देखिए साइन का साइन ही लिखेंगे, साइन थीटा। अब देखिए ये साइन वाला, इसको देखिए कि द्वितीय चतुर्थांश में प्लस में है तो प्लस में लिख लिया। कॉस, कॉस का कॉस थीटा ही रहेगा, ठीक ना, कॉस साइन में नहीं बदलेगा। कॉस ये लिख लिया। अब चिन्ह देखिए तो कॉस द्वितीय में माइनस में है, माइनस में लिख लिया। टेन भी माइनस में है तो माइनस टेन थीटा लिख लिया, ठीक ना। कॉसेक, कॉसेक प्लस में है तो कॉसेक थीटा लिख लिया। सेक माइनस में है तो माइनस सेक थीटा लिख लिया, और कॉट माइनस कॉट में है, ठीक ना, माइनस में लिख लिया, ठीक। अब ये माइनस में था, अब प्लस में देख के लिखते हैं, ठीक ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। माइनस वाले में द्वितीय चतुर्थ, अब 180 प्लस थीटा करेंगे तो अब इसमें आएंगे, ठीक ना, तब अब उसको देख लेते हैं क्या होगा। तो अब हम लोग किस में आ गए, 180 प्लस थीटा, प्लस थीटा में आ गए, तो तीसरे चतुर्थांश में आ गए। तीसरे में केवल टेन और कॉट ही प्लस में होते हैं, बाकी सब माइनस में होते हैं। तो साइन माइनस में होता है तो साइन थीटा लिख लेते हैं, कॉस का माइनस कॉस थीटा, ठीक ना, टेन प्लस में रहेगा केवल, कॉसेक का माइनस कॉसेक थीटा, सेक का माइनस सेक थीटा और कॉट का प्लस कॉट थीटा, ठीक ना, प्लस में था ये, तो ये 180 प्लस थीटा पर भी हो गया। तो देखिए एक बार पहले समझ में आए तो समझ में आ गया, तो अब इसमें जल्दी जल्दी करते बन जा रहा है, ठीक ना। तो अब इसको आगे कर लेंगे। अब 270 माइनस थीटा, 270 प्लस थीटा पे करेंगे, ठीक ना। अब देखिए जैसे बोला साइन पे भी बदलता है, 90 पे बदलता है और 270 पे भी बदलता है। तो सबसे पहले ये है 270 माइनस थीटा, मतलब ये हम लोग तीसरे चतुर्थांश में हैं, ठीक ना। तो इसमें देखते हैं, देखिए साइन पहले तो कॉस में बदल जाएगा, ठीक ना। और साइन इसमें माइनस में है, ठीक ना, तो माइनस लगाएंगे यहाँ पर। फिर कॉस, कॉस का क्या बदल जाएगा, साइन में बदल जाएगा, और कॉस भी वहाँ माइनस में है तो माइनस में लिख लिया। टेन बस प्लस इसमें प्लस में है तो टेन का कॉट में बदल गया और चिन्ह प्लस में लगेगा। इसी प्रकार कॉसेक तो क्या हो जाएगा, माइनस सेक थीटा। इसी प्रकार सेक का कॉसेक थीटा मगर माइनस में और कॉट प्लस में रहेगा, तो कॉट का टेन में बदल गया और ये प्लस में हो गया, ठीक ना। तो 90 और 270 पे इसको बदलते भी जाइएगा और चिन्ह देखते चले जाइएगा। तो अब तो साइन 270 प्लस थीटा पर देख लेते हैं क्या आंसर आता है। तो साइन, ठीक ना, साइन का हो जाएगा कॉस, ठीक ना, और साइन 270 प्लस थीटा है, मतलब अब हम चौथे चतुर्थांश में पहुंच गए। तो इसमें केवल कॉस और सेक ही केवल प्लस में रहेगा। तो साइन कॉस में बदल लिया, साइन माइनस में है तो माइनस में कर लिया। कॉस, कॉस प्लस में होता है, चौथे में है, तो कॉस का साइन में बदल लेंगे पहले, ठीक ना, और प्लस में है टेन कॉट में बदल जाएगा, और टेन माइनस में होता है, माइनस लगा लिया। सेक का सेक में हो गया, सेक थीटा, और कॉसेक सेक में बदल गया और कॉसेक माइनस में है, सेक सेक प्लस में है तो सेक का कॉसेक में लिख लेंगे और प्लस में, कॉट का टेन में हो गया और माइनस में हो गया, ठीक ना। केवल कॉस और सेक ही प्लस में थे, बाकी सब माइनस में हो गया। तो ये हो गया 270 प्लस थीटा। अब 360 पर देख लेते हैं। देखिए इसमें 360 माइनस थीटा, ठीक ना, ये 360 है और माइनस थीटा मतलब अभी हम चौथे में हैं, तो चौथे चतुर्थांश में केवल कॉस और सेक प्लस में होता है, ठीक ना। तो ये साइन देखिए, साइन का साइन में बढ़ेगा, कोई चीज़ बदलेगा नहीं, ठीक ना। तो ये साइन का साइन थीटा और साइन माइनस में होता है, कॉस कॉस थीटा और कॉस प्लस में होता है, टेन टेन थीटा माइनस में होगा, कॉसेक कॉसेक थीटा और ये माइनस में, सेक प्लस में रहेगा तो सेक थीटा, कॉट का कॉट थीटा मगर माइनस में, ठीक ना, इस मामले में माइनस होता है। अब 360 प्लस थीटा, 360 प्लस थीटा में पहले में आ गया, पहले में सब प्लस में होता है, ठीक ना, तो ये सभी प्लस में रहेंगे। तो sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta और कॉट थीटा, ठीक ना। तो ये समाप्त हुआ।